शाहपुर नगर के वार्ड क्रमांक चार निवासी कुंदन पिता देवशी पटेल की मौत से गुस्साए परिजनों ने चौकी के सामने शव रखकर चक्का जाम किया। मृतक एक ढाबा चलाता था। मृतक के बड़े बेटे संतोष ने आरोप लगाया कि रात में पुलिस ने ढाबे से बिना किसी कारण के पकड़ा और चौकी ले जाकर मारपीट की एवं छोड़ने के एवज में चौकी प्रभारी दिव्य प्रकाश त्रिपाठी ने पैसे मांगे। पैसे देने के बाद साहब ने करीब नौ बजे छोड़ दिया और मृतक घर आकर बिना खाना खाए के सो गया। जब सुबह उठाया तो मुंह नाक बोलने पर डॉक्टर को दिखवाया, जहां उसे मृतक घोषित कर दिया गया। उसके बाद परिजनों ने शव को पुलिस चौकी के बाहर रखकर चक्का जाम किया और चौकी प्रभारी पर मुकदमा दर्ज करने की मांग करने लगे, जिसकी जानकारी जिला कांग्रेस प्रवक्ता वीरेंद्र सिंह गौर को दी गई, जिन्होंने जिला के पुलिस अधीक्षक को मामले की सूचना दी। पुलिस अधीक्षक ने तत्काल एडीएसपी रामेश्वर सिंह यादव और एडीएम सागर को भेजा, जिसके पश्चात परिजनों को मामले की न्यायिक जांच कराने और तीन डॉक्टरों के पैनल से पोस्टमार्टम कराने का आश्वासन दिया, जिसके बाद पुलिस ने पंचनामा बनाकर शव को पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल भेज दिया। मृतक के साथ पकड़े गए भूपेंद्र पिता मोहन ने बताया कि हम सब ढाबे पर खाना खा रहे थे, तब चौकी प्रभारी दिव्य प्रकाश त्रिपाठी अन्य पुलिस वालों के साथ ढाबे पर आई और पकड़ कर ले गए, जहां पुलिस ने मारपीट की और पैसे मांगे। पैसे नहीं देने पर झूठा मुकदमा दायर कर दिया गया। रामेश्वर सिंह यादव अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक ने बताया कि मृतक पर पूर्व में आबकारी एक्ट के तहत मामला दर्ज हुआ था एवं रात में भी शराब पकड़े जाने के बाद मुकदमा दायर कर कार्रवाई की गई थी। निजी मुचलके पर छोड़ दिया था। के बाद यदि मारपीट की घटना हुई है तो पोस्टमार्टम के बाद उचित कार्रवाई की जाएगी। पूरे मामले की न्यायिक जांच की जाएगी एवं तीन डॉक्टरों के पैनल से पोस्टमार्टम करवाया जाएगा। सागर से कैमरा पर्सन संजय तिवारी के साथ अमित मिश्रा की रिपोर्ट। आप देख रहे थे NewsViews360 dot com, खबरें अलग अंदाज में।